साथियों, आपके तप से और हम सब के साजा प्रयासों से महामारी के इस हमले को आपने कापी हद तक समाला है। लेकिन अभी संतोस का समय नहीं हैं, हमें अभी एक लंबी लड़ाई लड़नी हैं, अभी हमें बनारस और पुरवान चल के ग्रामिर्म इलाकों पर भी बहुत ध्यान देना है। और अब मंत्र हमारा क्या होगा? हर व्यवस्ता के लिए, हर इकाई के लिए नया मंत्र यही हैं, जहां बिमार वही उपचार, यह हम भूले नहीं, जहां बिमार वही उपचार, जितनी हम उपचार उसके पास ले जाएंगे, उतना हमारी हेल्थ व्यवस्ता पर दबाव बहुत कम होगा। और इसलिए हम सब मारी सारी व्यवस्ताएं, जहां बिमार वही उपचार, इस सिध्धान पर, और दूसरी बात, माइक्रो कंटेन्मेंट जोन, काशी ने भहुत सफलता पुर्वक उस पर ध्यान के दिदित किया, और उसका लाब मिल रहा है, माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाकर जिस तरह, आप शहर एव गाउं में, गर गर दवाएं बाट रहे हैं, आपने मेडिकल की कीट पहुँचाई ये गाउं के लोगों तक, ये बहुत अच्छी पहल है, इस अभियान को गरामिन इलाकों में जितना हो सके, उतना व्यापक करना है, डॉक्टर्स, लैब्स और ये मार्केटिंग कम्पनियों को एक साथ जोड़ करके काशी कबच नाम से टेली मेडिसिन की सुविधागी, ये भी काशी का बहुत इनोवेटिव प्रहोग है, इसका लाप गाउं गाउं में लोगों को मिले, इसके लिए विशेज जागरुता प्यान भी चलाना चाहिए, इसी तरह यूपी में कई सीनियर और यूवार डॉक्टर्स ब्री ग्रामेड इलाकों में टेली मेडिसिन के माध्यम से सेवा कर रहे हैं, उनको साथ लेकर इसे और व्यापक किया जा सकता है, कोवीड के खिलाब गावों में चल रही लड़ाई में, हमारी आशा बरकर और A&M बेहनों की भी भूमी का बहुत एहम है, मैं चाहूंगा कि इनकी क्षमता और अनुभव का भी जादा से जादा लाब लिया जाएं, साथियों, सेकंड बेव में हमने बैक्सिन की सुरक्षा को भी देखा है, बैक्सिन की सुरक्षा के चलते काफी हद तक हमारे फरंट लाइन वरकर्स सुनिश्चित रहे कर लोगों की सेवा कर पाए, यही सुरक्षा कवच आने वाले समय में हर व्यक्ति तक पहुँचेगा, हमें अपनी बारी आने पर बैक्सिन जुरू लगवानी है, कोरोना के खिलाप हमारी लडाई जैसे सामोहिक अभ्यान बन गई है, बैसी ही वैक्सिनेशन को भी हमें सामोहिक जिम्मेदारी बना रहा है.